नमस्कार दोस्तों, TheFactEye में आपका स्वागत है। हमारे साथ लेक्चरर निर्मला जी हैं आज जुड़े, जो डेरा सच्चा सौदा के अंदर से हम आपको जो इनसे सीधी बातचीत दिखा रहे हैं। ये डेरा सच्चा सौदा में पिछले अठारह सालों से आ रही हैं। किस सोच से, किस आस्था से आज भी ये आ रही हैं, इनके साथ सीधी बातचीत आपको दिखाते हैं। निर्मला जी, TheFactEye में आपका स्वागत है।
धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।
निर्मला जी, अठारह सालों से आ रहे हो आप, क्या क्वालिफिकेशन है आपकी?
हाँ जी, मेरी पोस्ट ग्रेजुएट है, मैंने एम ए कर रखी है हिंदी और एस एस टी में।
आप अभी बता रहे थे कि आप लेक्चरर हो एक अच्छे।
हाँ जी, लेक्चरर हूँ मैं, नाइन से लेके प्लस टू तक टीच करती हूँ।
मैम, अभी आप Ashram में मौजूद हो, किस सोच से?
हाँ जी,
मतलब इतने पढ़े लिखे होने के बावजूद भी आप Ashram में हो।
सबसे बड़ी बात यह है, जब से मैंने नाम रास्ता लिया, मैंने अपने कहने का मतलब पंद्रह सालों में इतने करिश्मे देखे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा, कि मेरा विश्वास है वो दृढ़ है डेरे के प्रति। और जो भी ये दिखाया गया है बिल्कुल झूठ है, मुझे इस पर कोई बिल्कुल भी बिलीव नहीं है।
कोई आप कोई आपसे पैसा, कोई दान चढ़ावा कभी लिया गया?
जी नहीं, मेरे से कभी ना तो दान दक्षिणा ली गई है ना कुछ लिया जाता है। बाकी ये जो भी पिताजी ने जो भी कार्य किए हैं बहुत ही अच्छे किए हैं। एक लेडीज के बारे में कहने का मतलब सबसे ज़्यादा उन्होंने जो हमारे समाज में स्त्री है उसकी दशा को सबसे ऊपर उठाया गया है बस।
अगर मैम हम वुमेन की बात करें, आजकल समस्याएं काफ़ी बढ़ती जा रही हैं, उसके लिए आए दिन रेप केसेस बढ़ रहे हैं, छोटी छोटी बेटियों के साथ अत्याचार हो रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
क्या इसका सबसे पहले बेसिक रीज़न क्या लगता है आपको, मतलब क्यों ऐसी सोच हो रही है लोगों की आज के समय में?
सबसे ज़्यादा ये है भाई, पिताजी के टाइम में ऐसा बहुत कम था, क्योंकि पिताजी थे वो अच्छी बच्चों को सोच देते थे, जैसे माँ है तो उसको माता जैसा दर्जा देना, बहन है तो उसे बहन समझना, बेटी है तो बेटी जैसा समझना। लेकिन जब से पिताजी गए हैं उस टाइम से लेकर आज तक हालात खराब हो रहे हैं बस। और पिताजी को जल्द से जल्द आना चाहिए डेरे में।
जरूरत है उनके समाज को।
हाँ जी, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
ऐसा उन्होंने समाज के लिए कंट्रीब्यूशन क्या किया है सर,
सबसे ज़्यादा पिताजी ने देखो,
क्या किया है मतलब समाज?
उन्होंने सबसे पहला जो कार्य किया है बिना दहेज के शादी, ठीक है जी। उसके बाद उन्होंने जैसे हमारा जो डेरे है उसमें एक संस्था चली हुई है जैसे रूब रूब कार्यक्रम, उसमें क्या है, लेडीज है चाहे वो पचास साल की है चाहे चालीस साल की है, उसका द्वारा पुण्य विवाह के लिए जो पिताजी ने कार्यक्रम किया है वो बहुत ही अच्छा है।
मैम हमारे देश
और वेश्या को सबसे बड़ी बेटी समझना, ये पिताजी ने बहुत ही बड़ा महान कार्य किया। यानी कि जब से मैंने इतिहास में टीच करती हूँ, अठारह सौ सत्तावन से लेकर राजा राम मोहन राय से लेकर किसी ने ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं किया जैसा कि पिताजी ने किया।
मैम हमारे देश की बात आती है, हमारे देश को गुरु देश बनाने के लिए गुरु जी का कोई एफर्ट आज तक रहा है, कोई सोच आज तक रही है?
हाँ जी, पिताजी की जो सोच है हमेशा पॉजिटिव रही है, उन्होंने जो भी कार्य किया है हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट आया उसका, कभी नेगेटिव नहीं आया। ठीक है,
तीन चार सालों से अब नहीं है गुरु जी समाज में नहीं है।
हाँ जी, बिल्कुल नहीं है जी, गुरुजी समाज में नहीं है तो बिल्कुल भी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है।
जो दूसरी तरफ उनके ऊपर एलिगेशंस लगे,
जैसे एक गुरु होता है वो क्या करता है, ज्ञान का दीपक होता है। अगर गुरु ना हो तो कहने का मतलब कोई उसका बिल्कुल भी कोई मायना नहीं है।
निर्,
हमारे गुरु जी के बिना सब कुछ निरर्थक है।
निर्मला जी दूस,
हमें यहाँ डेरे में भी आकर ये महसूस होता है कि जैसे पिताजी हम दूर से देखते हैं तो हमें पिताजी नजर आते हैं, लेकिन फिर भी हमारा मन उदास रहता है, अभी सच में हमें कुछ नहीं दिखाई दे रहा, कुछ टाइम के लिए हम भूल जाते हैं। ये बात है,
निर्मला जी दूसरी तरफ उनके ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं,
ये मेरे को बिल्कुल गलत लगते हैं, मेरे को बिल्कुल सही नहीं है। जब तक कहने का मतलब हमारे जो बुजुर्ग थे उन्होंने पिता मस्ताना जी से, मेरी मम्मी है मदर इन लॉ, उन्होंने पिता सतनाम सिंह जी, कहने का मतलब ये सब झूठ है,
जो मीडिया में खबरें दिखाई जा रही थी,
वो बिल्कुल गलत है, बिल्कुल भी सही नहीं है मीडिया वाले,
ये भी बोला जा रहा था यहाँ पढ़े लिखे नहीं आते, ऐसे लोगों को क्या जवाब दोगे आप?
ये गलत बात है। यहाँ पोस्ट ग्रेजुएट कहने का मतलब डॉक्टर है, इंजीनियर सब यहाँ आते हैं पढ़े लिखे, ऐसी बात नहीं, बिलीव की बात है।
सरकार से क्या अपील करोगे लास्ट में?
मैं सरकार से यही अपील करूंगी हमारे जो पिताजी हैं वो जल्दी से जल्दी डेरे में आए और हमारी जो लेडीज हैं उनको सबसे ज़्यादा समस्या है हल वो हल करें बस।
बहुत बहुत धन्यवाद। जो आज तक गुरुजी ने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए किया है, ये लगातार लेडीज आकर बता रही हैं कि आज भी हमारे समाज को, सोसाइटी को संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा की जरूरत है।
धन धन सतगुरु डेरे।
झूठा फंसाया गया है संत जी को, ये जनता बता रही है। आपको सीधी कवरेज दिखा रहे हैं डेरा सच्चा सौदा के अंदर से, वहां आने वाले लोगों से सीधी बातचीत दिखा रहे हैं। आपकी क्या राय है जरूर डालिएगा कमेंट बॉक्स में। देखते रहिए TheFactEye और सच का साथ दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।